दोस्तो ये तो आप सभी को पता है कि जंगल की जिंदगी हमारी आम जिंदगी से कई जाधा मुश्किल होती है क्योंकि जंगल में अगर आपको जिंदा रहना है तो आपको किसी और की जान लेनी होगी वरना वो आपकी जान ले लेगा और जिंदगी को बचाने के इसी मक्षद के साथ रोज रोज ये जीव संगर्ष करते हैं जिन में से कुछ सुबा उठते तो हैं मगर रात का चान नहीं देख पाते और कुछ रात का चान तो देख लेते हैं मगर दिन का सूरज नहीं देख पाते दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे जंगल के कुछ बेताज बाश्चाओ को जिनके नाम से जंगल के जीव थर-थर कापता है तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी देरी के मार्टेन खुफसूरत और बहुत मासूम दिखने वाला बिल्ली के अकार का यह जीव बहुत जादा खतरनाक और बहुत जादा सेलफिश होता है लाखों सालों से यह जीव धर्ती पर अपना स्थित्व बनाया हुए हैं दोस्तों आपको जानकर हिरानी होगी कि यह एक मातर ऐसा जीव है जिसको भूक लगे या ना लगे यह अपना एंटिटेर्मेंट करने के लिए शिकार करता है दोस्तों यह गिलैरियों के साथ साथ पक्षी पक्षियों के अंडे और भी बहुत से जानवरों को खाना पसंद करते हैं हलागी दोस्तों यह बात अलग है कि मौसम के अकोर्डी इनकी डाइट चेंज होती रहती है गर्मियों के दिनों में बेरी खाना पसंद करते हैं और पेड़ के तनों में बनी खाली जवाओ पर रहना पसंद करते हैं दोस्तो ये बहुत जादा आकरमक सभाओ का होता है और अपने से कई जादा गुना बड़े जानवर पर हमला करके उसको मारने से भी पीछे नहीं अटता बस दोस्तो आप ये समझ लीजे कि ये जानवर इतना जादा ढीट होता है कि इसके अंदर डर नाम की कोई भी चीज मौजूद नहीं है दोस्तो ये बहुत जादा चोटा जीव है जो वैसे तो देखने में काफी जादा खूबसूरत लगता है मगर असल में है बहुत जादा खतरनाक दोस्तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि इनका नाम आखिरकार पॉईजन डार्ट फ्रोग क्यों रखा गया है तो दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि इनका ये नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि इनके अंदर इनसानों के उपर जहर फेकने की एक असीम शमता होती है आला कि जोस्तो ऐसा कर-पाने की शमता गार्ट जहादा के कुछ मेंड़कों में होती है और दोस्तो ऐसा माना जाता है कि जल्दीन के जहर से बहुत ही जादा काम की दवाईयां बनाई जाएंगी देट स्कॉर्पियन दोस्तो इस स्कॉर्पियन की लंबाई लगबग तीन इस तक होती है और ये स्कॉर्पियन नौर्थ अफरीका, मिडल इस्त और एशिया के गर्म इलाकों में पाया जाता है दोस्तो वैसे तो जादा सर ये स्कॉर्पियन आम तोर पर रात को ही शिकार करता है और एक ही साइस के इंसेक्स को अपना शिकार बनाता है दोस्तों सिस्कॉर्पेन का एक ही बाइट बहुत जादा दर्दनाक होता है और यहां तक इनके काटने से कुछी पल में इंसानों की मौत भी हो सकती है दोस्तों सिस्कॉर्पेन का जहर सबसे जादा इंसानों के लंग्स और हार्ट पर असर डालता है इनके काटने से इंसान के लंग्स के अंदर एक फ्रूड रुटपन होने लगता है जो इंसानों की माउस का कारण बनता है इसलिए दोस्तो इसको दुनिया के सबसे खतरनाग जिवों में से एक माना जाता है दोस्तो अगर ये जानवर एक बार किसी को काट ले तो उसकी जान को बचाना बेहत जादा मुश्किल हो जाता है हाला कि दोस्तो अगर वेक्ति को समय रहते इसका इलाज मिल जाए तो उसको बचाया जा सकता है दोस्तो अक्सर देखा गया है कि इनका शिकार वही लोग बनते हैं जो इनकी मासूमियत और भोलेपन को देखकर इनको अपने घरों में पालने की कोशिश करते हैं या फिर इनकी सुंदर्ता को देखकर इनके पास जाने की कोशिश करते हैं दोस्तो बहुत बड़ी बड़ी आखो वाला इस जानवर रात के अंदेरे में भी अपने शिकार को बहुत आसानी से देख सकता है और अक्सर पेडों पर ही पाया जाता है इनकी लंबाई लगबग 8 से लेकर 10 इंचिस तक होती है और ये खाने में कीडे मोकोडों के साथ फल और वेजिस भी खाते हैं दोस्तो आम तोर पर ये जानवर चाइना, फ्लिपिन, स्रिलंका और इंडिया के अंदर भी कुछ हिलाकों पर पाया जाता है दोस्तो क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे ज़ादा जहरीली मकडी कौन सी है अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दू कि इस मकडी का नाम है वार्णिरी की स्पाइडर जो कि साउथ अमेरिका की टॉपिकल कंट्रीज में पाई जाती है और दोस्तों अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह आपको जंगलों मेई ज्यादे तर देखने को मिलेगी तो आप बिल्कुल गलत है क्योंकि यह मकडी ज्यादे तर घरों और गाडियों कें अंदर पाई जाती है जिससे इंसान पूरी तरीके से पैरलाइज भी हो सकता है और दोस्तो अगर समय रहते इंसान का इलाज नहीं कराया जाए तो धीरे धीरे इस मकडी द्वारा काटे गए इंसान का दम घुटने लगता है और आखिर में उसकी मौत हो जाती है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो आपको च्छे लगी होगी और अगर वीडियो आपको च्छे लगी होगी तो प्रीज आज चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो बिलता है बहुत जल्द आपका अगली वीडियो पे तब तक के लिए बाई बाई अपना ख्याल दखेगा